हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज की क्लास में हम करेंगे gk gs का सेट नंबर 16। ये सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है। आप चाहे किसी भी परीक्षा की तैयारी कर, कर रहे हो, वीडियो को लास्ट तक देख सकते हो। इसमें हम MCQ क्वेश्चन करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं, तो पृथ्वी पर दिन और रात होने का क्या कारण है? ऑप्शन ए है दैनिक गति के कारण, बी है वार्षिक गति के कारण, सी है छह माही गति के कारण और डी है तिमाही गति के कारण। तो इसका आंसर आप बताइए, पृथ्वी पर दिन और रात होने का क्या कारण है? दोस्तों आप भी आंसर साथ साथ में देते जाइए और अपनी तैयारी को चेक कीजिए कि आपको कितने क्वेश्चन आते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? पृथ्वी पर दिन और रात जो है दैनिक गति के कारण होते हैं। किसके कारण होते हैं? दैनिक गति के कारण पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। आप भी आंसर कमेंट करते जाइए जिससे आपको अपना लेवल पता चलेगा। हमारा सेकंड क्वेश्चन है, सबसे बड़ा ग्रह है, तो सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? ऑप्शन है बृहस्पति, पृथ्वी, यूरेनस और शुक्र। तो आंसर क्या होगा? सबसे बड़ा ग्रह है वह है बृहस्पति। कौन सा है? बृहस्पति सबसे बड़ा है। और सबसे ज्यादा उपग्रह कौन से ग्रह के हैं? ये भी बृहस्पति के कितने हैं? 92 उपग्रह है। और पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है ये आप कमेंट करके बताइए। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है वह है कौन सा है? वह वह है चंद्रमा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सबसे छोटा ग्रह है, तो सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? ए मंगल, बी शनि, सी बुध और डी नेपच्यून। तो आंसर क्या होगा? आंसर आपको पता ही होगा, सबसे छोटा ग्रह है वो है बुध। कैसा है? सबसे छोटा ग्रह है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? तो ये धारा है वह कौन से महासागर में बनती है? ये हिंद महासागर में बनती है। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग क्रोड किसका बना होता है? जो पृथ्वी के अंदर का भाग है क्रोड, वो कौन कौन सी धातुओं से मिलकर बना होता है? इसमें लोहा और निकल होता है। क्या होता है? ये क्रोड जो है लोहा और निकल का बना होता है। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मैंगनीज के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, तो प्रथम देश कौन सा है? तो कौन सा है प्रथम देश? इसका आंसर क्या होगा? ये है रूसी संघ। कौन सा है? रूसी संघ जो है प्रथम है क्या उत्पादन में? मैंगनीज के उत्पादन में।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो कोयले का सबसे ज्यादा उत्पादन कौन से देश में होता है? आंसर बताइए इसका। ये अमेरिका में सबसे ज्यादा कोयले का उत्पादन होता है। एट क्वेश्चन है, इनमें से किन किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो जापान का मैनचेस्टर है वो किसको कहा जाता है? आंसर बताइए। ये ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है। और जापान की राजधानी कौन सी है? ये टोक्यो जो है जापान की राजधानी है। नेक्स्ट है, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर क्या होगा? ये बाल गंगाधर तिलक ने इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो कौन था भारत का गवर्नर जनरल? का आंसर है लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग जो है अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट है, भारत भारतीयों के लिए है नारा किस संस्था ने दिया? तो भारत भारतीयों के लिए है ये नारा कौन सी संस्था ने दिया था? ये आर्य समाज ने दिया था कि भारत जो है वो भारतीयों के लिए है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच में होकर बहने वाली नदी है। तो विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? आंसर बताइए। ऑप्शन है नर्मदा, सिंधु, कोसी और गोदावरी। कौन सी हो सकती है? ये है नर्मदा नदी जो है विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी है। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड किस संस्था ने स्थापित किया? तो कौन सी ने किया है? ये सेबी ने, security exchange board of India ने इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड को स्थापित किया है। नेक्स्ट है, कुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? कुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान जो है ये कर्नाटक राज्य में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? तो कौन सी नदी पर बनाई गई थी? आंसर बताइए इसका। भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना दामोदर नदी पर बनाई गई थी। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र कौन सा है? तो कौन सा है भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र? ये है तारापुर परमाणु संयंत्र है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, काशी महाजनपद की राजधानी कहाँ है? तो महाजनपदों की राजधानियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। महाजनपदों पर अलग से वीडियो बनाकर कल अपलोड किया था, आप वो वीडियो जरूर देखिए। उसमें सोलह महाजनपदों की राजधानियां, उनके शासक और भी उनसे रिलेटेड क्वेश्चन है वो उस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो काशी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी या कौन सी थी? ये थी वाराणसी। काशी की राजधानी कौन सी थी? वाराणसी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा शहर को किसने बसाया? तो किसने बसाया था आगरा शहर को? ये सिकंदर लोदी ने आगरा शहर को बसाया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रतीक के निचले भाग में उत्कीर्णित शब्द सत्यमेव जयते को किस संदर्भ से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते है वो कहाँ से लिया गया है? इसका आंसर क्या है? पुराण, जातक, मुंडकोपनिषद और महाभारत। तो कहाँ से लिया गया इसको? मुंडकोपनिषद से जो है सत्यमेव जयते को लिया गया है। नेक्स्ट है, अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? तो क्या है अशोक के शिलालेखों की लिपि? ये है ब्राह्मी लिपि। कौन सी है? ब्राह्मी लिपि है जो अशोक के शिलालेखों पर लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहू निम्नलिखित में से किसका लोकप्रिय नृत्य है? तो कहाँ का है बिहू? असम, उड़ीसा, बिहार और बंगाल। तो उसका आंसर क्या होगा? बिहू जो है असम का लोकप्रिय उत्सव है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है विवेकानंद रॉक मेमोरियल? ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में उल्लेखित सबसे पहले किसने किया था? तो महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर सबसे पहले किसने पुकारा था? आंसर बताइए आप इसमें से, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू या वल्लभ भाई पटेल। तो किन्होंने कहा था? ये कहा था सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो गोलमेज सम्मेलन है कहाँ हुए थे और ये प्रथम वाला कहाँ हुआ था? ये लंदन में हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो है लंदन में हुआ था। नेक्स्ट है, देश का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो लौह पुरुष के रूप में किसे जाना जाता है? A Sardar Patel, B Pandit Jawaharlal Nehru, C Mahatma Gandhi और डी लोकमान्य तिलक। तो आंसर क्या होगा? आंसर आप बताइए, इसका कमेंट कीजिए कि देश का लौह पुरुष है वो किसे कहा जाता है? तो किनको कहा जाता है? सरदार पटेल को कहा जाता है।
नेक्स्ट है, महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा? तो किसने कहा था? ये चर्चिल ने महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर कहा था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी निम्नलिखित में से किनसे अधिक प्रभावित हुए? तो किनके विचारों से महात्मा गांधी प्रभावित थे? इसका आंसर क्या है? ये है लियो टोल्स्टॉय के विचारों से महात्मा गांधी अधिक प्रभावित थे। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ssc में पूछा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म हुआ था, तो कौन से ईयर में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था? ये हुआ था 1869 में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट है, पंजाब केसरी के नाम से कौन विख्यात थे? तो किनको पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता था? ए है रंजीत सिंह, बी है गुरु गोविंद सिंह, सी गुरु नानक और डी लाला लाजपत राय। तो इसका आंसर आप सबको पता होगा, पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को जाना जाता है। ये हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? तो गंगा की सहायक नदी आपको सारी याद होनी चाहिए और इनमें से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? ए स्वर्ण रेखा, बी सोन, सी गंडक और डी कोसी। तो इसका आंसर क्या होगा? ये स्वर्ण रेखा गंगा की सहायक नदी नहीं है। इसके अलावा सोन, गंडक, कोसी ये गंगा की सहायक नदियां हैं। तो ये आज की हमारी क्लास थी, आपको ये कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो इसको अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। Thank you.